नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले यूपी पुलिस की भर्ती निकल कर आ चुकी है, यूपीएसआई सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकल कर आ चुकी है 2021 के लिए। तो अच्छी न्यूज है, यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट इंतजार कर रहे थे कि यूपी पुलिस की वैकेंसी कब निकल कर आई है। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बात करेंगे, कितनी वैकेंसी है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सिलेबस क्या है, क्राइटेरिया क्या है, योग्यता क्या रखी गई है, हाइट कितनी चाहिए, सभी डिटेल में बात करने वाले इस वीडियो में। तो अगर आप भी यहाँ पर यूपी पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, जिससे आपको सारी जानकारी, सारे डाउट क्लियर हो जाए जो भी यूपी पुलिस से रिलेटेड हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर यूपी पुलिस का ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैंने आपके सामने ओपन कर लिया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं वैकेंसी कितनी, तो वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं 9534 टोटल वैकेंसी यहाँ पर मेल फीमेल दोनों के लिए मिलाकर टोटल वैकेंसी जो कि अच्छी खासी यहाँ पर 10000 के आसपास वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। ग्रेड पे की बात करें तो बयालीस ग्रेड पे की ये नौकरी होती है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको अलग अलग यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं सबसे पहले वैकेंसी की बात करें तो उप निरीक्षक नागरिक पुलिस की वैकेंसी है, इसके लिए यहाँ पर नौ हजार सत्ताईस वैकेंसी है और यहाँ पर कैटेगरी वाइज सीटें देख सकते हैं यहाँ पर बांटा गया, आप चेक भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो सेकंड वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर सेकंड वैकेंसी देख सकते हैं, यहाँ पर पीएससी की वैकेंसी है जो कि यहाँ पर चार सौ चौरासी पदों पर निकल कर आया है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आएंगे तीसरी वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर अग्निशामक यंत्र के द्वितीय अधिकारी की वैकेंसी जो कि तेईस वैकेंसी। तो इस प्रकार आपका टोटल वैकेंसी जो है नौ हजार पांच सौ चौंतीस पदों की वैकेंसी निकल कर आई। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको सारा डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं कब से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा, तो अभी इसका ऑनलाइन प्रोसेस स्टार्ट नहीं होगा। एक, एक अप्रैल 2021 से, मतलब एक चार दो हज़ार इक्कीस से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। और लास्ट डेट की बात कर लेते हैं तो यहां पर 30 अप्रैल 2021 रात्रि 12 बजे तक आप अप्लाई कर पाएंगे, मतलब एक महीने का टोटल आपको समय मिलेगा तो आप अप्लाई कर पाएंगे। इस बार फीस कितना रखा गया तो यहां पर चार सौ रुपए फीस रखा गया है सभी कैंडिडेट के लिए, चाहे वो महिला हो, पुरुष या रिजर्व कैंडिडेट, एससी एसटी, चाहे जो भी कैंडिडेट हो, यहाँ पर सबके लिए यहाँ पर चार सौ रुपए का फीस पेमेंट रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पर योग्यता भी आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी भारत का नागरिक को अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। आप बात करते हैं सबसे पहले शैक्षिक योग्यता की, आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो यहाँ पर सबसे पहली जो वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं उप निरीक्षक नागरिक पुलिस की, इसके लिए आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, किसी भी विश्वविद्यालय से आपने स्नातक किया है, ग्रेजुएशन किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सेम इसी प्रकार यहाँ पर अग्निशामक द्वितीयक के लिए जो वैकेंसी है वहां पर देख सकते हैं आपके पास स्नातक होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर विज्ञान से आपके पास स्नातक है तभी अप्लाई कर सकते हैं, जबकि पहले वैकेंसी के लिए आप कोई भी सब्जेक्ट से मतलब स्नातक ग्रेजुएशन किए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहां पर आप चेक कर लीजिए अच्छे से यहां पर, इसके बाद यहां पर देख सकते हैं बाकी डिटेल आपको मिल जाएगा।
चलिए दोस्तों, आप सबसे मेन चीज की बात करते हैं, यहाँ पर एज कितना रखा गया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को एज में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि एज बहुत सारे लोगों को ओवर हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले एज की बात करते हैं। एज की काउंटिंग यहाँ पर कब से किया जाएगा, देख सकते हैं 1 जुलाई 2021 से आपका एज काउंट किया जाएगा। उस डेट को आपका एज मिनिमम यहाँ पर 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पर 28 साल होना चाहिए। 21 से और 28 के बीच में इस डेट को है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर डेट भी बताया गया, देख सकते हैं जिनका डेट ऑफ बर्थ 1 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 1 जुलाई 2000 के बीच में वो कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए और इससे कम आपका एज नहीं होना चाहिए, आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा जो रिजर्व कैंडिडेट होते हैं, जैसे यहाँ पर S C S T candidate और बाकी ओबीसी कैंडिडेट और जो भी रिजर्व कैंडिडेट है, उनको जो भी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एज में छूट मिलता है वो यहाँ पर अपर एज में छूट मिल जाएगा। बाकी ये जो जनरल कैंडिडेट की बात करें तो ये जनरल कैंडिडेट के लिए एज का क्राइटेरिया है 21 से 28 के बीच में आपका एज होना चाहिए। इससे रिलेटेड बहुत सारे लोगों के बार बार कंफ्यूजन होते हैं, तो यहाँ पर अच्छे से मैंने आपको क्लियर कर दिया है। अब दोस्तों चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं भर्ती प्रक्रिया, सिलेक्शन कैसे होगा। तो दोस्तों सबसे पहले बता दें, इसका जो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक पेपर लिया जाएगा जो कि इस बार ऑनलाइन होगा। 400 नंबर का आपका पेपर होगा, ऑनलाइन पेपर होगा जो है यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और वो चार भागों में यहाँ पर डिवाइड होगा। कौन कौन से, सबसे पहला भाग यहाँ पर सामान्य हिंदी का हो जाएगा जो कि 100 नंबर का होगा। इसके बाद यहाँ पर जो है सामान्य ज्ञान का होगा, वो भी 100 नंबर का होगा। इसके बाद यहाँ पर रीजनिंग से रिलेटेड होगा, यहाँ पर संख्यात्मक मतलब संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षण 100 नंबर का होगा। इसके अलावा यहाँ पर रीजनिंग से जो होगा, यहाँ पर देखते हैं मानसिक अभिरुचि परीक्षा 100 नंबर का होगा। तो इस प्रकार आपके चार सब्जेक्ट में डिवाइड होगा ये पेपर, 400 नंबर का पेपर होगा। और टोटल टाइम की बात करें तो 2 घंटे 120 मिनट आपको समय मिलेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, ऑनलाइन लिया जाएगा। तो इस प्रकार सबसे पहले आपका ये पेपर होगा। इसके बाद ऑनलाइन पेपर होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फिजिकल के लिए बोला जाएगा। फिजिकल की बात कर लेते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले मेल कैंडिडेट, पुरुष कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर हाइट की बात कर लेते हैं कितना हाइट रखा गया है। तो यहाँ पर जो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए हाइट की बात करें सबसे पहले तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर कम से कम आपका हाइट होना चाहिए। बाकी जो रिजर्व कैंडिडेट जैसे यहाँ पर देख सकते हैं अनुसूचित जनजाति, केवल यहाँ पर अनुसूचित जनजाति मतलब रिजर्व कैंडिडेट मतलब अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी कैंडिडेट को हाइट में छूट दी जाएगी। मतलब यहाँ पर जो जनरल ओबीसी और एससी कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर मिनिमम हाइट उनका एक सौ अड़सठ होना ही होना है। केवल जो एसटी कैंडिडेट है उनका यहाँ पर हाइट जो है 160 दिया जाएगा, मतलब अगर उनका 160 है तब भी काम चल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एससी कैंडिडेट को मेंशन नहीं किया गया है, केवल एसटी कैंडिडेट की बात हो रही है। इसके बाद यहाँ पर सीना फुलाव की बात करें कितना आपका जो है सीना होना चाहिए, तो यहाँ पर देखा देता हूं मैं, यहाँ पर जो जनरल ओबीसी और एससी कैंडिडेट है उनका जो सीना होना चाहिए न्यूनतम यहाँ पर 79 होना चाहिए और फुलाने के बाद बिना फुलाव के 79 होना चाहिए और फुलाव के साथ 84 होना चाहिए। ऐसे यहाँ पर एसटी कैंडिडेट की बात करें तो बिना फुलाव के उनका 77 होना चाहिए और फुलाव के बाद 82 होना चाहिए। मतलब यहाँ पर 5 सेंटीमीटर आपका अनिवार्य फुलाव होना चाहिए सीने का, तभी आप एलिजिबल होंगे और फिजिकल को क्वालिफाइड कर पाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो है एससी कैंडिडेट को यहाँ पर कोई रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है, उनको यहाँ पर जनरल ओबीसी के साथ काउंट किया जा रहा है। केवल जो भी यहाँ पर फिजिकल में छूट मिल रहा है एसटी कैंडिडेट को यहाँ पर मिलेगा। तो आप देख लीजिए यहाँ पर। इसके बाद आप बात करते हैं महिला कैंडिडेट का, तो यहाँ पर महिला कैंडिडेट की बात करें, फीमेल कैंडिडेट के, तो उनके हाइट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं जो जनरल, ओबीसी और एससी कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर सभी के लिए यहाँ पर जो है देख सकते हैं यहाँ पर एसटी कैंडिडेट को छोड़कर एक सौ बावन सेंटीमीटर रखा गया है और बाकी जो एसटी कैंडिडेट है उनका यहाँ पर एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है, तब भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, मतलब एलिजिबल है। वजन की बात करें तो यहाँ पर महिलाओं का वजन देख सकते हैं यहाँ पर चालीस किलोग्राम चालीस केजी होना अनिवार्य है महिलाओं के लिए। इसके बाद दोस्तों अगर आप फिजिकल फिजिकल में जो है क्वालिफाइड हो जाते हैं तब इसके बाद देख सकते हैं आपका यहाँ पर दौड़ कराया जाएगा। दौड़ की बात करें तो यहाँ पर पहले पुरुष कैंडिडेट, मेल कैंडिडेट की बात कर लेते हैं तो उनको यहाँ पर चार दशमलव आठ किलोमीटर के दौड़ कराया जाएगा, जो कि अट्ठाईस मिनट में आपको कंप्लीट करना होगा। वहीं महिला कैंडिडेट की बात करें फीमेल के लिए तो यहाँ पर दो दशमलव चार किलोमीटर की दौड़ होगी, जो कि सोलह मिनट में आपको कंप्लीट करना होगा। तो अगर इससे ज्यादा समय आप लेते हैं तो यहाँ पर आपको निकाल दिया जाएगा, मतलब आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो है सिलेक्शन प्रोसीजर यही है, आपको यही जो है साफ साफ मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर दौड़ पहले आपका रिटर्न होगा, इसके बाद आपका फिजिकल होगा और इसके बाद यहाँ पर दौड़ कराया जाएगा और इसके बाद आपका फाइनल मेरिट तैयार कर दिया जाएगा। उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा और उसी के आधार पर आपका जो भी यहाँ पर सीटें हैं उसके आधार पर आपका सिलेक्शन कर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो रिजर्व कैंडिडेट है उनको कौन सा जाति प्रमाण पत्र लगेगा और उनको एज में यहाँ पर कितना अधिकतम छूट मिलेगा। तो सबसे पहले एससी कैंडिडेट के अनुसूचित जाति की बात कर लेते हैं तो उनको यहाँ पर पांच साल जो है अपर एज में छूट मिल जाएगा, मतलब अट्ठाईस में आप पांच और जोड़ दीजिए, उससे उतना आपका एज है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और जाति प्रमाण पत्र इनका किसी भी प्रकार का चल जाएगा, जैसे यहाँ पर तहसीलदार द्वारा तहसीलदार द्वारा जो जारी किया जाता है तहसील स्तर से वो भी चल जाएगा, बाकी जिला अधिकारी द्वारा भी जो जारी किया जाएगा सभी चल जाएंगे, मतलब जो है सभी चल जाएंगे। लेकिन ऐसे ही एस सी एस टी कैंडिडेट की बात करें तो उनका भी यहाँ पर पांच साल का उनको अधिकतम एज में छूट दी जाएगी और उनका भी जाति यहाँ पर सभी प्रकार के चल जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर बात करें ओबीसी कैंडिडेट के, तो ओबीसी को भी यहाँ पर पांच साल का अधिकतम छूट दिया जाएगा एज में, लेकिन उनका जो जाति प्रमाण पत्र होगा देख सकते हैं यहाँ पर जिला अधिकारी या जो है तहसीलदार द्वारा भी चल जाएगा, यहाँ पर जिला या तहसीलदार द्वारा है जारी तो उनका भी चल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं आपको बताया गया है। इसके बाद दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसेस बताया गया, तो उसको प्रोसेस को यहाँ पर बताने की जरूरत नहीं क्योंकि उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जब इसका फॉर्म स्टार्ट होगा। अभी फॉर्म तो स्टार्ट होना ही है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको सिलेबस पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। चार सौ नंबर का जो पेपर होने वाला उसका जैसे सामान्य हिंदी में क्या क्या पूछे जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर दूसरा जो सामान्य ज्ञान में उसमें क्या क्या पूछा जाएगा आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो आपका यहाँ पर संख्यात्मक मतलब मैथ्स से रिलेटेड है उसमें क्या क्या पूछा जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मानसिक जो आपका जो रीजनिंग है उसमें क्या क्या पूछे जाएंगे यहाँ पर आप सिलेबस देख सकते हैं। तो सिलेबस आप अच्छे से देखकर तैयारी शुरू कर दीजिए। वैकेंसी आपको आ गई यहाँ पर अच्छी खासी, आप जो है अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं होगा लेकिन आप अपने तैयारी में लग जाइए जब भी पेपर हो, ताकि आप इस बार सिलेक्शन लेकर रहे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सभी जॉब अपडेट ऑनलाइन एप्लीकेशन से रिलेटेड वीडियो मिलता रहे। और साथ ही साथ इसका जब फॉर्म फिलअप हो शुरू हो जाएगा तो उसका भी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाए, जिससे आप आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।